तो गैस वेलकम बैक टूदर वीडियो तो जैसे कि आप सबको पता ही है कि जिस दिन से कुले कुले सॉंग एंड कलास्टा टीजर डॉप हुआ है हरे जगे बॉट्शा भाई को बहुती गंदी तरह से पेला जा रहा है लेकिन अभी अभी अपने अलफास पाजी ने भी इसको पेल दिया है जी हाँ कल तो उन्होंने कलास्टा टीजर के स्टैट्स को शियर करके कुछ ऐसी स्टोडी लगाई थी लेकिन आज वो हनी पाजी को टैक करके एक वीडियो शियर करते हैं जिसमें लिखा है अब जिसको इधर बॉल्स का मतलब समझ नहीं आया तो बॉल्स का मतलब इधर वो एल के नीचे के दो बॉल्स हैं जो की बॉट्शा एंड गिरफतार हैं मतलब सिर्फ एक स्टोडी से अलफास पाजी ने बॉट्शा को क्या ही गंडा पेल दिया है खेर इसके अलावा एक बहुत ही फेमस यूट्यूबर हैं जिन्होंने कल हनी पाजी और बॉट्शा को लेके कुछ ऐसी स्टोडी लगाई थी और लिखा था यार ये बाच्शा वर्सिस हनी सिंग कर रहे हो तो सही से करो ना ताकि मज़ा आये थोड़ा माहौल बने तो इसके बाद बो हनी पाजी और बॉट्शा को लेके स्टोडी में कुछ ऐसा पोल रखते हैं जिसमें आप लोग देख सकते हो अपने जियान भाई को 10% वोट भी बड़ी मुश्किल से मिले हैं खेर बढ़ते हैं नेश अब्लेट की तरफ तो अपने हनी पाजी की एक वीडियो बहुती जादा वारिल हो रही है जिसको लेके कुछ लोग बोल रहे हैं कि कलास्टार सॉंग लीक हो चुका है तो पहले तो आप इस वीडियो को देख लो उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि ये गाना सच में लीक हुआ है या नहीं तो ये जो गाना आपने सुना ये इंटर्व्यू के अंदर एक आर्जे ने हनी पाजी को ट्रिब्यूट दिया है बिल्कुल देशी कलाकार वाले फ्लो में लेकिन कुछ लोग इसे कलास्टर सॉंग का लीक बोल रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल नहीं है अपने हनी पाजी इतना बड़ा सॉंग किसी इंटर्व्यू में आखिर क्यों लीक करेंगे खेर बढ़ते हैं नेक्स अप्डेट की तरफ तो अभी अभी धुरूव राठी यानि जर्मन सेफ़ड का एक और निव वीडियो सामने आया है जिसमें ये हनी पाजी को एक बार फिल से टार्गेट कर रहा है वो भी सिर्फ एक चीज पे जिस पे इसने पहले भी काफी बार हनी पाजी को टार्गेट किया है तो अगर इसका कोई फैनिस वीडियो को देख रहा है तो इसको जाके बोलो कि लास्ट मन्त हनी पाजी ने सोल नाम का एक सौंग डॉप किया है जिसमें उन्होंने सारी की सारी वीडियो में को कितना जादा मोटिवेट किया है एक बार जाके सुन लेना उसके बाद तुम लोग वीडियो में आके भौकना खेर अभी के लिए बस इतना ही यहां तक आए हो तो लाइक का बटन दबाके जाना बाकी मिलता हूँ मैं आपको लेक्स वीडियो में तिल देन बबाए